अब देख सकते हैं कि क्या खुब्सूरत लैंड्सकेप है मेरे बैक्ग्राउंड में और यह और ज्यादा खुब्सूरत इसलिए लग रहा है कि ओवर आल जो पॉलुशन है वो कम हो चुकी है और यह क्यों कम हुई है उसकी वज़ा लॉकडाउन है देड़ महीने से लॉकडाउन चल रहा है सब लोग अपने घरों में बैठे में और अब थोड़ी सी नर्मी हुई तो हमने सोचा क्यों ना हम भी अपने आपको धूप लगवाएं ठीक है और हमने गाड़ी को सेल्फ मारा और हम निकल खड़े हुए इस वक्त हम मौजूद हैं एम वन पर यानिके इसलामबाद टू पिशावर मोटर वे पर और जैसे कि आप मेरे पीशे देख सकते हैं यह बोड के उपर पिशावर सवाबी हतार और अब्डबाद हरीपूर है लेकिन आज हमारा जो इरादा है वो हजारा एक्सप्रेस वे को एक्सप्लोर करने का है और ठाकोर तक जाती है जिसमें पांच टर्नल्स भी है आज हम आपको इसकी सेर कराएंगे और आपको दिखाएंगे कि अगर आप पाकिसान के तूलों अर्थ से नौर्धन एरियास की तरफ आते हैं और हजारा एक्सप्रेस वे पे सफर करते हैं तो आपको कितना मज़ा आने ल हम चले तो हमारे संग संग नजारे चले कैसा ये समा है बेखुदी है दिल जवा है कौन चाहे ऐसा मोसम ढले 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 सुबु दस बजे हमने इसलामबाद से अपने सफर का आगास किया और बरास्ता मोटरवे M1 हसन अबदाल के खरीब हजारा एक्सप्रेस वे को जॉइन किया हजारा एक्सप्रेस वे यानि E35 इब्तदान छे लेन का मुटरवे है जिस पर बहासानी आप 120 किलो मीटर फी घेंटा की स्पीड से ट्राइव कर सकते हैं इस रोड के दोनों अत्राव पंजाब के खुबसूरत खिता पोठोहार के हसीन नजारे भी आपके हमरा रहते हैं जी वेवर्स मैं सब मौझूद हूँ E35 यानि के हजारा एक्सप्रेस वे के इसे एक पुल के उपर लेकिन यहां पर रुकने और आपको बताने का मकसद ये है इस इलाके का नाम जारीकस है और ये सूबे पंजाब और सूबे खेबर पक्तून खुआ का संगम यानि के बॉर्डर के लाता है और मेरे पीछे आप ये जो हाइवे या रोड देख रहे हैं ये वो मशूर कराकुरण हाइवे यानि के شहरा बक्राकुरण है जो के इस्लामबाद से एप्टाबाद और तोससे आगे व 나타ए पृशांब तर इस आगे चाईना तक जो आती है लेकिन इस वक्त E35 यानि के हजारा एक्सप्रेस वे जो के फास्टस एक्सप्रेस वे है इस आलाके में ट्रैवल करने के लिए ये जो है वो आपके सफर को और ज्यादा आसान बना देती है तो लहाजा हम जो है वो आप ट्रैवल करते हुए पंजाब से खैबर पख्तुन खुआ में दाखिल हो रहे हैं और इस से आगे हमारा सफर जो है वो इस हजार एक्सप्रेस वे पर रहेगा और हम आपको आगे बहुत कुछ दिखाने वाले हमारे साथ रहेगा एबिटाबाद की तरफ सफर करते हुए आपके राइट साइड पर मारगला हिल है जिसके दूसरी तरफ इसलामबाद है जिबके लेफ साइड पर जो आजीम श्शान पहाड़ी सलसला है इसी के दामन में पाकिस्तान का सबसे बड़ा तर्विला डैम मौजूद है वीवर्स मैं सब मौजूद हूँ हदारा एक्सप्रेस वे यानिके ए-35 के उस रीजन में जहां आप एब्टाबाद से गुजरते हैं और जैसे के आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये टनल्स हदारा एक्सप्रेस वे ने फाइब टनल्स मनी हुई हैं और बड़ी खुफूरत और शानदार टनल्स हैं हम आपको इसका वेजिट भी करवाएंगे और मेरे लेफ पे आप देख सकते हैं कि ये एब्टाबाद का रीजन है हम तकरीबन एक गहंटा और पच्चेस मिनिट में हसन अबडाल से एब्टाबाद पहुँचें कि आप बलीव कर सकते हैं नहीं न जी हाँ ये मुम्किन हुआ इस फास्टेस एक्सप्रेस वे के जरीए कि जिसके उपर जो है आप सिर्फ डेड़ गहंटे में या सवा गहंटे में आप हसन अबडाल यानि के M1 मोटर वे से एब्टाबाद पहुँच जाते हैं अवेलियां और एबिटाबाद को भी बाइपास कर जाते हैं यूँ घेंटों का सफर मिंटों में तै हो जाता है अरे भाई अब नीचे कैसे उतरना है अब विवर्स वैसे यह कोई पिकनिक स्पोर्ट नहीं है एक मज़े का जो है वो रैंप था मैंने करा चड़के देखें लेकिन यह आप देख रहें कॉंक्रीट रैंपिंग यह बड़ा यूनीक स्टाइल है यह बड़ा यूनीक जो है वो टेकनीक है और आपको पता है पहाड़ी लाके में जब रोड बनता है यह एक्सप्रेस बंता है तो उसका जो सबसे बड़ा डेमेज होता है वो उसकी लेंड स्लाइडिंग के वज़ासे होता है तो यह एनचे ने एक बड़ा जो है इस दफ़ा यूनिक पेट्रन एडप्ट किया है लेंड स्लाइडिंग को रोकने के लिए और यह जैसे कि आप देख सेथे हैं कि यह जो महराबें आपको नजर आ रही हैं यह कंक्रीट के जो है वो ब्रिक्स हैं जो के इन्होंने ल साबित होता है कि यह जो रोड इस तरह से इस टेक्नीक पे बने उसकी जो है वो जहरे लाइफ भी बढ़ जाती है आपका अगान नरान ट्रैवल करते हैं आपने देखा होगा कि अक्सर जो है वहां से जो रोड होते हैं वो लेंड स्राइडिंग के वजए से टूट के दरिय अग्सरा के अंदर गिरे होते हैं लेकिन इस टेक्नीक के दरिए आप हैसल फ्री जो है वो ट्रैवल कर सकते हैं और पलस यह है कि चुके यह जो शाहराएं यह आपका कौमी असासा होती है और आपके लिए जो है यह आपकी आने वाली नसलों के लिए इन का बाकी रहना किया कि इसे इसकी जो है वो लाइफ बढ़ गई है ठीक है अब मुझे बताएं कि मैंने नीचे कैसे उतर नहीं है लेट्स ट्राइएं यह धिर ठीक है ठीक है वीवर्स और हमारे सामने जो है यह एक रड़ खुला हुआ है हम आगे तक जाएंगे जहां तक जा सके यह पताया जा रहा है कि मांसीरा से आगे जो है यह रोड अभी अभी अंडर कंस्ट्रॉक्शन है लेकिन हम ट्राइब करेंग अगर थोड़ा सा भी हम जो है न वो से आगे जा सके और इसकी जो इसकी जो जो वर्किंग है या इसकी जो इसका जो डिवल्प्मेंट फेस है वो भी आपको दिखा सके ठीक है हमारे साथ रहेगा हजारा एक्सप्रेस वे पर जो सर्विस एरियाज है वो भी एक यूनिक डिजाइन पर तयार किये गए हैं और देखने में किसी यूनिवस्टी के केमपस का समन्जर पेश करते हैं यहाँ पर यह बताना भी जरूरी है कि मुल्क भर में लॉक्डाउन की वज़ा से सर्विस एरियाज अभी ऑप्रेशनल नहीं हैं ब्लम आख वोट ओव कई वी वर हम पो च केछिश करने मांसरा इंटरचेंज जी हाँ ioned झाँ इथर्टीफिफएव भश्रह एकृश्बं पेर सफर करते हुए मानसरा इंटरचेज हम कोशिच की यह मिस्ट के पकेर जब joint प्रणुके अंडर डुवल्प है सारा एरिया सारा जो रोड है वो इस वोगत अंडर कंस्ट्रक्शन है और लॉक्डाउन की वजह से अभी जुह है वो काम भी रुका हुए वहां पर इसलिए जो है वो हमें जो है वो आगे नहीं जाने दिया गया तो हम यहां से एक्जिट ल तरा ने गाए किसन इन राहों में ये प्यार के फूल खिलाए जी वीवर्स लखली हमने हजारा एक्सप्रेस वे पे मांसेरा क्रॉस कर लिया है औल्दो के मांसेरा इंटर्चेंज से आगे जो है वो अभी फिलहाल जुके अटर्ट्वेल्प है ये रोड तो इसलिए वो अल में हमें जो है वो अलाओ किया क्योंकि हमने उनको बताया कि हम बेसिकली इसी प्रोजेक्ट की प्रमोशन के लिए ये वी लॉग बना रहे हैं तो उन्होंने हमें अलाओ कर दिया और आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन इंवार्मेंट है जहां पर हम खड़े हुए हैं मेरी इस पैथ पे इस रोड के उपर जो आगे मनसेरा के बाद आगे जो आहम शहर आते हैं उनमें शिंक्यारी है बटल है बटाग्राम है और फिर एंड होता है थाकोट पे ओध हे तो यह सारा दिया ानेक्सपोड है और आप इस रोड के बनने की वज़या से जब लोग यह पर ट्रवल करेंगे तो यकीनां यहां पे जो है ना यह सारे एरियास जो है वो डिवेल्प होंगे होटलिंग के हवाले से टूरिज्म के हवाले से और लोग यहां पे हैंग आउट करने आएंगे पिकनिक्स करने आएंगे और यकीनन वो जो एक कागा नरान पर लोड है वो थोड़ा सा कम हो के यहां पे भी आएगा चुक्कि यहां पे इससे पहले जो है वो इतनी बहुतात नहीं है लोगों की गृनरी बहुत ज्यादा है अफकोर्स लिट्रिंग भी कम है लेकिन जो लोग यहां पे आएं उनसे रिक्वेस्ट है कि लिट्रिंग ना करें बलके अपने इंवार्मेंट को साफ रखे तो जरूर इंजॉय करें और हमारे साथ रहे हम आपको और भी बहुत कुछ इंजॉय करवाने वाले हैं कुश्बू है हवाओं में जादू है पिजाओं में हर जलवा है दिल नशी मिलती है यहां जमी मुझकुरा के आसमा से गले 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 विवर्ज ये था आज का हमारा विजिट हजाराएक्सप्रेस वे का जैसे कि हम ने आज आज आपको दिखाया जैसे हमने eam 1 के बाद हजारा एंप्रेस वे पे स्विच किया और उसके बाद हरीपूर हवेलियाँ एप्टाबाद बाइपास करते हुए मांसेरा से एक्जिट लिया था लेकिन दुवारा हम जो है वो उनकी परमिशन से चड़े और शिंक्यारी तक गए और हमने आपको दिखाया कि कितना खुबसूरत ये पैथ है कितना खुबसूरत ये ट्रैक है पहाडियों के दरम्यान बल पीने के लिए और अब हम वापिस इसलामाबाद की तरफ जा रहे हैं और यकिनन आपने हमारे साथ इस ट्रैवल को इस टूर को जरूर इंज्वाए किया होगा इस तरह की मधीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पे जरूर क्ल नजारे चले हम चले को हमारे संग संग नजारे चले